Ionax T scalp solution Galderma के द्वारा बनाया जाता है तथा इसका M R P two eighty rupees है और सिक्सटी एम एल में ये रहता है तथा इसको कम रेट में पाने के लिए जो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जहां से आप परचेज कर सकते हैं। तो इसके अंदर content coal tar and salicylic acid है। salicylic एसिड एक पीलिंग एजेंट है जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो प्रोडक्ट में दो कंटेंट ही डाले गए हैं जो कि डैंड्रफ, सोरियासिस, इन्फ्लामेशन में काम आता है, तो उसके बारे में बात करते हैं और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ये शैम्पू ionax t solution जो कि हेल्प करता है और काम किया जाता है एंटी डैंड्रफ सॉल्यूशन, मतलब जब भी आपको डैंड्रफ रहता है तब ये डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करते हैं तथा इसके अंदर content coal tar and salicylic acid दो ही कंटेंट है। salicylic एसिड एक केराटोलाइटिक एजेंट है, इसे पीलिंग एजेंट भी कहा जाता है तथा ये वर्क करता है आउटर लेयर स्किन के ऊपर तथा उसको निकाल देता है जो भी डेड स्किन रहता है तो उसको, तथा ये हेल्प करता है, सॉफ्ट करता है स्किन को और रिमूव करता है सोरियासिस स्कैल्प को तथा ये प्रमोट किया जाता है एपिडर्मिस के स्ट्रक्चर को चेंज करने के लिए तथा ये salicylic एसिड क्या करता है कि ये टॉपिक ये पेनिट्रेट कर देता है। salicylic एसिड स्किन के अंदर बहुत ही अपर लेयर से टॉप पेनिट्रेट कर देता है, टॉपिकल मेडिकेशन है जो कि बाहर से अंदर तक बहुत चला जाता है। तो उसमें कोल तार क्या करता है कि ये टर्न ओवर कर देता है स्किन के सेल को तथा रिड्यूस करता है इन्फ्लामेशन को तथा एंटी स्क्लेनिंग प्रॉपर्टी है इसका तथा एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी है कोलतार का तथा एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपर्टी है इसका। तो ionax टी जो कि सॉल्यूशन है जिसको यूज़ किया जाता है डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है इचिंग में, फ्लैंकिंग में तथा डेंड्रफ में, सोरियासिस में और डर्मेटाइटिस में तथा ये स्कैल्प के सोरियासिस में यूज़ होता है। तथा इसको यूज़ कैसे करना है तो इसको है ना अपने सॉल्यूशन को वेट करने का है, उसके बाद राइस अपने बालों पे लगाने का और एक से पाँच मिनट तक आपको रुकने का बाद उसके बाद आप वॉश आउट कर सकते हो। तथा इसको यूज़ करने का डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग ही, अगर आप इसे ज़्यादा यूज़ कर रहे हो तो आपको इचिंग वगैरह होना स्टार्ट हो जाएगा, पेन होना स्टार्ट हो जाएगा, ब्लड क्लॉट होना स्टार्ट हो जाएगा, तो वो सब साइड इफेक्ट भी देखे जा सकते हैं इनकेस आप डॉक्टर की सलाह से परचेज नहीं करते हो और आप खुद से लगाते तो। तो इस प्रोडक्ट के बारे में आपको कुछ भी डाउट रहे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ जहाँ से आप परचेज कर सकते हो कम रेट में। पर इस प्रोडक्ट के बारे में आपको कुछ भी डाउट रहे तो आप हमें कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में जो ईमेल आईडी दिया गया है वहाँ पे पूछ सकते हो, ताकि मैं जल्दी से जल्दी आपका रिप्लाई करके आपका डाउट क्लियर कर सकूँ। और चैनल चैनल पे पहली बार और वीडियो पे पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबा देना ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो को अपलोड करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, टाटा बाय बाय।